उड़ना है आसमान में तो आ जाओ मैदान में।
क्या आपका भी सपना है डिफेंस में जॉब पाने का?
क्या आपको भी जुनून सवार है डिफेंस की वर्दी पाने का?
अगर हाँ तो तुरंत सब्सक्राइब करें defence adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को।
जहां आपको मिलेंगी रिटन एग्जाम से लेकर एसएसबी तक की सभी लाइव क्लासेस बिना किसी शुल्क के।
अगर आपके इरादे हैं बड़े तो तुरंत defence adda 247 को सब्सक्राइब करें।
अगर उड़ना है आसमान में तो आ जाओ मैदान में।
क्या आपका भी सपना है डिफेंस में जॉब पाने का?
क्या आपको भी जुनून सवार है डिफेंस की वर्दी पाने का?
अगर हाँ तो तुरंत <coughs> तो सभी को जय हिंद, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। आई मेरे दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? I hope are you all of you are good. जय हिंद। रजत कुमार भट्ट, राजा मिश्रा, सभी का welcome है आपके अपने defence adda 247 पर। AFCAT का एग्जामिनेशन आप जानते हो ट्वेल्थ, थर्टीन्थ और फोर्टीन्थ फरवरी को के दिन है और AFCAT के सेक्शन में आपका sports GK पे हमेशा क्वेश्चंस देखने को मिलता है, मिलता है नहीं मिलता है बताओ। तो आज हम sports GK और उससे रिलेटेड कुछ current affairs MCQs को डील करेंगे। I hope आप सभी लोग मेहनत कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं और इन क्वेश्चंस का आंसर आप अच्छे से देंगे। Okay, very good, good morning, good morning to all of you my dear student. तो चले शुरू करते हैं आज के सेशन को। So are you ready guys? Neeraj, Ramola, Raja Mishra, Kanika Verma, Anu Rajput, okay, Raman Kumar, जय हिंद to all of you my dear student. So let's start today's session. So थोड़ा सा यूनिक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी होगा, जैसे कि हमेशा से मेरे सेशन रहते हैं। कंफ्यूजिंग इसलिए कि जब तक कंफ्यूजन ना हो तब तक समझ नहीं आएगा। ओके, जब तक कंफ्यूजन ना हो तब तक चीज़ें समझ में नहीं आती है। तो चलिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। ये तो इजी क्वेश्चन है, जल्दी से बताएगा, लेकिन आपको ये भी बताना है कि इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा उन्होंने आखिरकार कितने मेडल को जीता है। ठीक है, उन्होंने आखिरकार कितने मेडल को जीता है, ये इसका क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट। Let's see who will give the right answer of this question. इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन देता है? ओके ओके, फिलिप्स, हम्म, ओके, फिलिप्स इसका आंसर दे रहे हो। ओके, और ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? ओके ओके, ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, जल्दी से बताओ, ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है?
Okay, जल्दी से बताओ ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? ओके, बिल्कुल आपका किससे रिलेटेड है? आपका स्विमिंग से रिलेटेड है और इन्होंने 23 गोल्ड्स जीते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ये लैरिसा लेटन लिखा हुआ है आपका, ठीक है। आ, ये फीमेल जिन्होंने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते थे, सोवियत रशिया से थी ये। अब एक फीमेल बनी है ओलंपिक से, उन्होंने वो भी स्विमिंग से, उन्होंने भी सबसे ज़्यादा गोल्ड जीते हैं, लेकिन उन्होंने एक सिंगल इवेंट में गोल्ड जीते हैं, ठीक है। उन्होंने ओलंपिक्स के एक सिंगल इवेंट यानी एक ओलंपिक्स में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं, एट गोल्ड मेडल्स। और सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल पूरे ओलंपिक्स में, दो तीन ओलंपिक्स में लैरिसा लेटिना ने लिखे हैं, जीते हैं। ये फीमेल है और ये रशिया से थी। Next question, WACA cricket ground is located in which place? Adelaide, Perth, Auckland और डरबन। वाका, ओके, हाँ, हम्म, बिल्कुल। वाका जो क्रिकेट है ये आपका कहाँ पे पड़ता है? ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड। जल्दी से बताओ वाका ग्राउंड आपका कौन से कौन सी जगह को बोला जाता है? एडिलेड, पर्थ, ऑकलैंड और डरबन। अब ये ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का बी आंसर बता रहे हो, ओके। क्वेश्चन नंबर टू का बी आंसर, ओके, पर्थ, बिल्कुल बहुत सही आंसर। तो ये तो थी इजी बात, अब करते हैं थोड़ी इंटरेस्टिंग बात। चलो आंसर दो। What is the length of a bas-, basketball court? Okay, answer दीजिएगा। What is the length of basketball court? Basketball court की लेंथ क्या होती है? हम्म, आंसर दो। What is the length of basketball court? 28 meters, 29 meters, 30 meters, 31 meters. Okay, और गूगल पे सर्च मत करना। ओके, हम्म, देखें कौन इस क्वेश्चन का आंसर देगा। 29 meters, option number C 30 meters. Okay, wooden court होता है। ओके ओके, सौरभ ने इसका आंसर ए दिया, रजत ने इसका answer A, Manisha okay A option, Rajat Kumar A, Anjali Sharma A, Raman Kumar A, Anu Rajput B. So basketball court की लेंथ कितनी होती है? 28 metres. This is basketball court. तो उसकी जो लेंथ होती है वो आपकी कितनी होती है? 28 मीटर्स। यानी अगर इसका मिड कोर्ट साइज देखें तो 14 मीटर्स, 14 मीटर्स होता है। अगर इसकी हम विड्थ को देखें तो विड्थ कितनी होती है आपकी? 15 मीटर्स इसकी विड्थ होती है। और ध्यान रखिएगा इसका जो फ्री थ्रो लाइन होती है, ओके, इसकी जो फ्री थ्रो लाइन जो होती है वो 3.6 मीटर होती है। कितनी होती है? 3.6 मीटर। और इसका जो गोल एरिया होता है वो आपका फोर एट पॉइंट आपका माना जाता है, ठीक है। और डी से इसका जो डिस्टेंस है वो 6.75 मीटर्स होता है। तो ये बेसिक डायमेंशन है, आपको ये चीज़ ध्यान होनी चाहिए, ये दो चीज़ आपकी ध्यान होनी चाहिए कि इसकी 28 मीटर लेंथ होती है, 15 मीटर विड्थ होती है। ऐसा क्वेश्चन आया है एक्चुअली। ओके, हम्म, ज्योति पटेल कौन से हैं? मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, आ, उसे बोला जाता है इंडियन नेशनल मूवमेंट, आप उसको ज़रूर करिएगा। चलो हाँ <laughs> ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन, चलो what is the height, नहीं इस, इस तरीके का क्वेश्चन हॉकी फील्ड पे आया था AFCAT में, इसी वजह से मैंने इंक्लूड किया। What is the height of net from ground, दरअसल बैडमिंटन पे आया था वो क्वेश्चन, आज मैंने इंक्लूड करा है इसमें जो AFCAT में पूछा गया है। What is the height of net from ground in a badminton court, badminton का जो कोर्ट होता है उसमें जो हाइट होती है नेट की ग्राउंड से कितनी ऊंचाई पर होती है? Question number A 5.5 feet, okay 5 feet, 5.1 feet, 6 feet. Option number A 6 feet, 6 foot ज़्यादा नहीं हो जाएगा, ऋतिक रोशन की हाइट का हो जाएगा 6 फुट। ओके, हम्म, ओके 5.1 फीट। हरी कृष्णा हरी कृष्णा हरी कृष्णा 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 हरी हरी, 5 फीट इसका राइट आंसर है। Okay 5 feet is the right answer. Okay Abhishek, तो ये देखो ये आपका सबसे पहले डायमेंशन है। ओके ये क्या है, what is the height of, okay okay ये मैंने <clears throat> गलत कर दिया क्वेश्चन, ठीक है। 5 फीट होती है, यहाँ पर देखो आपका यहाँ से अगर देखें तो पूरी 5 फीट होती है, 1.24 मीटर होती है। Next question, who has become the first Indian fencer to qualify Tokyo Olympics? तो टोक्यो ओलंपिक्स में क्वालिफाई करने वाली फर्स्ट इंडियन फेंसर क्या होती है? सबसे पहले बात तो आपको ये बताना है कि फेंसर कौन सा गेम होता है, फेंसर कौन से टाइप का गेम होता है। Okay Shri Kumar, okay thank you for joining our Mahapack. Okay हाँ, सो आंसर दिस क्वेश्चन। हाँ गैस करना पड़ रहा है, कोई नहीं, यहाँ सीखने ही तो आए हो, ठीक है, यहाँ सीखने और प्रैक्टिस करने ही तो आए हो, तो वही चीज़ है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप AFCAT, C D S, N D A, N D A का तो खैर कराते नहीं, लेकिन AFCAT और CDS के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं और आप defence adda247 से जुड़े हुए हैं तो आप एकदम राइट प्लेस पे हो, क्योंकि यहाँ पे जो आपको कंटेंट जो बताया जाता है वो इतना एग्ज़ाम सेंट्रिक होता है कि डेफिनेटली उनसे एग्ज़ाम से आपसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो इसी बात पे आप सेशन को लाइक ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि जितने बच्चे अभी देख रहे हैं 46, उसके आधे भी लाइक नहीं है, तो लाइक ज़रूर करिएगा। ओके ओके, हम्म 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 तलवारबाजी, हाँ राखी शर्मा ने एकदम दुरुस्त आंसर दिया है कि सर तलवारबाजी। तो ये कौन है? इनका नाम है भावनी, भवानी देवी या भावनी देवी। ओके, ये फेंसिंग जो होती है, हाँ हाँ बिल्कुल आंसर देखो, ये लेडी हैं और तलवारबाजी करती है, कितना बढ़िया इनका ये पोस्चर आ रहा है, फेंसिंग इसे बोलते हैं। इंडिया में ये खैर स्पोर्ट्स नहीं है, यूरोप में सबसे ज़्यादा जर्मनी और जो आपका किंगडम्स होते थे उसमें ज़्यादा खेला जाता था। और इनसे आपको ना एक सीख लेनी चाहिए, क्योंकि ये फेंसिंग इंडिया में है नहीं, लेकिन फिर भी इन्होंने क्वालिफाई करा और ओलंपिक्स में इंडिया को रिप्रेजेंट करा। ये एक सबसे इम्पोर्टेंट बात मेरे को लगी। इनको ऐसी नहीं है कि इनकी जर्नी वैसी रही हो, इन्होंने काफ़ी मेहनत करी, डेडिकेशन दिखाई। यहाँ पे देखिए 2009 यानी आज से ग्यारह साल पहले, इन्होंने बारह साल पहले सॉरी, जूनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में इंडिया को रिप्रेजेंट करा और फर्स्ट इंटरनेशनल मेडल इंडिया को दिलाया फेंसिंग में। फिर 2014 में अंडर 23 एशियन चैंपियनशिप मंगोलिया में हुई थी, वहाँ पे सिल्वर मेडल और फर्स्ट टाइम इंडियन फेंसर ने सिक्योर करा था एशिया लेवल पे। फिर 28 में senior satellite world cup gold, world cup में गोल्ड मेडल जीताया और 2019 में सीनियर कॉमनवेल्थ गेम में फिर गोल्ड मेडल। तो हर जगह इन्होंने फर्स्ट फर्स्ट। तो ध्यान रखिएगा, कोई भी चीज़ करो जीवन में, ओके, अगर यहाँ पे बिलीफ है ना कि आप सही कर रहे हो तो उसे करो, दूसरों की बात मत सुनो, क्योंकि भारत में लोगों का काम क्या है, लोग क्या कहेंगे, इस पे बिल्कुल मत सोचो, जो करना है बिल्कुल फ्री होके करो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, जय भवानी। चलिए, हम्म, okay, yes yes Shri Kumar, you will get complete AFCAT batch which will be starting on 13th of December 2021. Dolphin kick is associated with which of the following game? तो आपको बताना है डॉल्फिन किक आपका कौन सी गेम से रिलेटेड है? Badminton, squash, swimming, golf. हाँ क्रिकेट को मिलता है, लेकिन I like football very much, मेरे को फुटबॉल बहुत अच्छा लगता है। क्रिकेट अच्छा भी, क्रिकेट ऐसे नहीं कि मेरा कोई फुटबॉल क्रिकेट से मेरा हुआ है, क्रिकेट भी अच्छा लगता है, लेकिन अगर स्पोर्ट्स की बात करें तो मेरे को फुटबॉल बहुत अच्छा लगता है। बारिश हो, क्रिकेट में क्या बारिश हो गई तो गेम नहीं होगा, फुटबॉल में बारिश हो गई तो और मज़ा आएगा। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्यों स्क्वैश नहीं हो सकता? स्क्वैश नहीं होगा, स्क्वैश, स्क्वैश नहीं होगा, उसमें भी तो ऐसे डॉल्फिन का फिट मारते हैं। हम्म, हम्म, स्क्वैश होगा इसका आंसर, स्क्वैश, स्क्वैश, हाँ ठीक है, स्क्वैश होगा। मैंने स्क्वैश बोल दिया तो मेरी बात पे यकीन मत करा करो, इसका आंसर स्विमिंग भी है। अच्छा, स्विमिंग में ना कई तरह के, के स्ट्रोक्स होते हैं, ठीक है। हम्म, हम्म, ओके, स्विमिंग में कई तरह के स्ट्रोक्स होते हैं। सबसे पहले ये आपका डॉल्फिन स्ट्रोक इसे कहा जाता है। इसमें क्या होता है ना, आ, जैसे डॉल्फिन का अपना फिन से इस तरीके से डॉल्फिन स्विम करती है, तो इसमें आप अपनी लेग्स को यूज़ करके इसे डॉल्फिन स्ट्रोक कहा जाता है। इसे क्या बोला जाता है? डॉल्फिन स्ट्रोक। ओके, हाँ, मलखम मैंने महाराष्ट्र में देखा था, mallakhamb very powerful game, I must say that. और आपके स्विमिंग में कई सारे टेक्निक्स होती हैं, जैसे breast stroke, back stroke, butterfly, side stroke, combat stroke, ट्रेजेडन, fin swimming and front crawling. लेकिन ओलंपिक में आपकी जो है वो कौन-कौन से लिया जाता है? Front crawl, butterfly, back stroke और ब्रेस्ट स्ट्रोक। ये आपके चार टाइप के इवेंट आपके ओलंपिक में होते हैं। उनकी पोजीशन ये है, आपको इमेज में आपको दिखाई दे रही होगी। ओके, चलो next question, national game of Japan, tennis, karate, ice hockey, sumo. Hmm, okay, hmm, okay, चलिए फुटबॉल में मेरी कौन सी टीम है? फुटबॉल में मेरी टीम वो थी Real Madrid. Okay, the national game of Japan, tennis, karate. अब मेरा जो फेवरेट गेम है वो आपके लिए पता क्या है? बढ़िया से बढ़िया जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस बनाना, जिनका आप आंसर आप डायरेक्ट दो ही नहीं। और आप ये मेरा काम देखते होंगे, आप मेरे जितने लेक्चर देखते होंगे, ऐसा नहीं है कि मैं सारे क्वेश्चन ऐसे बनाता हूँ, लेकिन 50% से ज़्यादा मेरे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें आप गूगली पे आउट होते हो, जिसमें आप गूगली पे आउट होते हो। हाँ, और मैं सुमो रेसलिंग के लिए पूरा एक एलिजिबल कैंडिडेट हूँ, ठीक है। बस इनका रंग थोड़ा साफ होता है और कुछ नहीं। तो ये है सुमो रेसलिंग, ठीक है, हकुना मटाटा। खैर ये तो, आ, ये काफ़ी पावरफुल होती है, ध्यान रखिएगा। इसमें क्या होता है ना, एक बेल्ट से उठा के फेंकना होता है, ये खाते बहुत है, सबसे बढ़िया बात ये है। <clears throat> हम्म, okay, next question, the sports term windmill is related to which of the following sport? Windmill आपका कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है? हम्म, हम्म, देखते हैं। हम्म, जल्दी से बताओ। हम्म, ये अरे आंसर यार लाइक तो कर सकते हो ना, मतलब आधे भी लाइक नहीं हुए तो मतलब अच्छा, अच्छा नहीं लग रहा हो तो मत करो, बाकी अगर आपकी इच्छा है तो कर देना, ठीक है। अगर क्वेश्चन अच्छे नहीं लग रहे तो मत करो लाइक, लेकिन अगर लग रहा है ना तो फिर ज़रूर करना। विंड मिल किससे रिलेटेड है? Option number C volleyball. अच्छा, ओलंपिक्स में 2024 जो पेरिस में होंगे उसमें कौन से स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस किया गया है? कौन से नए स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस किया गया है? कौन से नए स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस किया गया 2024 पेरिस ओलंपिक्स? तेईसवां ओलंपिक होगा ना वो, कौन से स्पोर्ट को? तो ब्रेक डांस को। और 2021 में जो 2022 यानी बाईस, बाईसवां ओलंपिक हुआ ना, इसमें पहली बार कराटे को लिया गया था और री एंट्री हुई थी आपकी, री एंट्री हुई थी आपकी बेसबॉल। ओके, बेसबॉल ये मेंस का गेम होता है और सॉफ्ट बॉल ये भी बेसबॉल जैसा होता है और ये आपका फीमेल के लिए होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर है सॉफ्ट बॉल। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Soft ball. आप आपका विंड मिल क्या आता है? <clears throat> लगान मूवी किसने देखी है? लगान मूवी, ओके हाँ, लगान मूवी किसने देखी है? हाँ चलो ये बताओ, लगान मूवी किसने देखी है आप में से? How many of you watch Lagaan movie? Lagaan movie किसने देखी है? हम्म, ओके जल्दी से बताओ। तो उसमें एक कचरा होता है ना, कचरा, वो ऐसे ही करके बॉल फेंकता है, एक होता है। ये क्या चल रहा है? विंड मिल चल रही है ना, विंड मिल चल रही है ना। तो विंड मिल जो टर्म है वो आपका सॉफ्ट बॉल से रिलेटेड है। इसमें क्या है ना, बॉल को ऐसे करके ऐसे थ्रो करते हैं, तो this is called windmill. Okay, Wellington trophy किससे रिलेटेड है? ओके, हम्म, ओके, नहीं मूवी देखा करो संध्या मिश्रा, असली ज्ञान तो वही मिलता है, दृश्यम मूवी नहीं देखी आपने? ओके, वेलिंगटन ट्रॉफी, वेलिंगटन वैसे आपका न्यूजीलैंड की कैपिटल है और वर्ल्ड की सबसे सदर्न मोस्ट कैपिटल है। ओके, न्यूजीलैंड की कैपिटल है और <clears throat> वर्ल्ड की सदर्न मोस्ट कैपिटल है। तो ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है? हम्म, कचरा rocks. Okay, very good very good very good. Okay, hmm, so ये आपका रोइंग, ओके, नौका, नौका वाहन होता है, नौका, रोइंग इसे बोलते हैं, ठीक है। Very good. Next question, which of the following game does Davis Cup is associated? तो डेविस कप आपका कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? Davis Cup is associated with which sport? Okay, हम्म, ओके ओके, हाँ वेलिंगटन, वहाँ पे डिफेंस स्टाफ कॉलेज भी है, ओके, जहाँ पे आप लेफ्टिनेंट कर्नल के बाद कर्नल की पोस्ट और एयरफोर्स में भी और आर्मी में भी, नेवी में भी आप फर्दर प्रमोशन के लिए वहाँ पे आपकी ट्रेनिंग होती है। So Davis Cup, Davis Cup I think, uh, world cup होता है टेनिस का, ठीक है, और ये लॉन टेनिस से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर सी, जीत कुमार ने इसका आंसर सही है। ये एक तरीके का टेनिस का वर्ल्ड कप होता है Davis Cup. Hmm, okay, next question, what is the correct measurement of a pitch in cricket game? Cricket game में करेक्ट मेजरमेंट क्या होता है पिच का? अब आपने तो क्रिकेट में तो हम पले बड़े, आंसर दो भाई। अगेन टेक्निकल क्वेश्चन। अच्छा एक सजेशन देना, कल का मेरे को समझ नहीं आ रहा, कल है थर्सडे, कल क्या पढ़ाऊँ मैं? जैसे आज मैं एक सेशन लेके आ रहा हूँ, आ, वो आपका मिसाइल्स और गन्स के ऊपर होगा, आर्टिलरी गन्स के ऊपर होगा, गन्स और आर्टिलरी गन्स के ऊपर। जैसे कि मैंने कल फाइटर एयरक्राफ्ट्स के ऊपर कराया था, आज उससे रिलेटेड कराऊंगा। कल का कुछ सजेस्ट करो, कल क्या पढ़ाया जाए। <clears throat> ओके, कल का सजेस्ट करो, कल क्या पढ़ाया जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Tomorrow, okay okay, tomorrow class topic क्या होना चाहिए, ठीक है, मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ और ऑप्शन दे रहा हूँ। ओके, सबसे पहला modern history, okay modern history, वैसे मॉडर्न हिस्ट्री तो आपको थोड़े दिन पहले ही कराई है यार, ज्योग्राफी भी कराई है आपको, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइज क्या कराया जाए कल, folk dance, okay okay okay, ये अच्छा टॉपिक मिला, फोक डांस, ओके। और इसके बाद awards, hmm, awards, army exercise, okay, army यानी मिलिट्री एक्सरसाइज हो गया, मिलिट्री एक्सरसाइज। लेकिन आप लोग आइएगा ज़रूर, ठीक है। चलो मैं तुमसे पूछता हूँ, इसमें देना, हाँ फोक डांस में आपका ये हो जाएगा, ज़रा बताओ, folk dance, awards, army exercise. चले चले कल के टॉपिक का बताओ भाई, सजेस्ट करो, फिर हम आपको आंसर बताते हैं।
ओके, 50% ने इसका आंसर फोक डांस दिया है। फोक डांस में ज़्यादा आ रहे हैं, folk dance and classical dance. Okay, folk dance and classical dance इस पे ज़्यादा आ रहे हैं। क्लियर क्लियर समझ गया मैं, ठीक है। फोक डांस, अच्छा मिलिट्री एक्सरसाइज पीछे हो गया भाई, तो मतलब फोक डांस <clears throat> बिल्कुल। चलो अब मेरी तरफ से सभी स्टूडेंट के ना ये कल हम सारे यही करेंगे, फोक डांस अवार्ड भी करेंगे, मिलिट्री एक्सरसाइज भी करेंगे। पहले इस क्वेश्चन का आंसर दो। ओके, हाँ पैका आंदोलन। ओके चलो निकिता फ्रॉम बुलंदशहर, बिल्कुल बेटा। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर तो दे दो। ओके आंसर तो दे दो बेटा इस क्वेश्चन का। चलो हम्म हम्म चलो 47% मिलिट्री एक्सरसाइज। चलो इस क्वेश्चन का आंसर दो। 21 मीटर 22 यार्ड की पिच होती है, बिल्कुल 22 यार्ड की पिच होती है। तो देखो ये ओके, हाँ, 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 जो आपकी पिच होती है ना वो आपकी 22.56 मीटर की होती है। मैंने आज क्वेश्चन में गलती कर दी है, हाँ देखो यहाँ पे इमेज लग रही है उसकी, ठीक है। तो आपकी जो पिच होती है वो कितने की होती है, 26.56 मीटर, और इसका जो वाइड का लेंथ होता है, जो वाइड बॉल जाती है वो 1.6, और आपका जो बॉलिंग क्रीज होती है, बॉलिंग क्रीज, ठीक है, वो आपका 70, हाँ बैटिंग क्रीज आपकी कितनी होती है ध्यान रखिएगा, बैटिंग क्रीज आपकी 1.22 होती है और बॉलिंग क्रीज आपकी 17.68 होती है। ओके ओके, अब इस क्वेश्चन का आंसर दो। Term Chinaman is related to which of the following sport? Okay, hmm, SSC GD का डीम प्रयागराज अच्छे से देखे आओ सर, बहुत इजी एग्जाम आता है, ऐसा कोई वो रॉकेट साइंस वाला एग्जाम नहीं है। ओके चलो इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि टर्म चाइना मैन, चाइना मैन होता क्या है ये बताओ पहले तो। टर्म चाइना मैन किससे रिलेटेड है, चाइना मैन टर्म। चलो ये तो मेरे को पता है क्रिकेट से रिलेटेड है, लेकिन चाइना मैन टर्म होता क्या है ये बताओ। कि अब भारत में क्रिकेट के बारे में तो किसी से भी पूछ सकता है, हर कोई कहता है कि उसे ऐसी शॉट मारना चाहिए था तो वो कैच नहीं होता, ठीक है। तो आप ये बताओ कि चाइना मैन टर्म क्या होती है। ओके हम्म How to start, बहुत कंफ्यूजन है गजेंद्र। सबसे पहले बात तो आप ये सोच लो कि आप गलती नहीं करोगे। Okay, negative frame of mind से जाओगे बच्चे तो हमेशा गलती होगी। पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखो पहले। बॉलर होता है, टाइप ऑफ बॉलिंग सबसे तो देखो आपका जो जैसे चाइना मैन है ना, ये एक है, मतलब <laughs> इनका नाम मेरे को ध्यान नहीं है, तो अपने कुलदीप यादव है और इनका नाम भी मेरे को नहीं पता। चाइना मैन में चीज़ क्या होती है, एक तो बहुत ऑकवर्ड एक्शन होता है, इन भाई साहब का तो बिल्कुल ही, और इनका तो बिल्कुल ही ऑकवर्ड एक्शन है। ये दोनों ऐसे बॉलर हैं कि जब ये बॉल को रिलीज़ करते हैं तो इन्हें विकेट दिख ही नहीं रही होती, तो अंदाजे से फेंकते हैं बॉल को, तो बड़ा मतलब टैलेंटेड काम होता है ये। ये कुलदीप यादव है। एक चीज़ आपने इसमें नोट करी है, वो क्या है, इन सब में एक चीज़ सिमिलर है, ये क्या है, लेफ्ट आर्म है। अगर आप लेफ्ट आर्म से लेग स्पिन करोगे, यानी अगर आपने बॉल ऐसे पकड़ रखी है लेफ्ट आर्म से, तो बॉल ऐसे, तो वो ऑफ स्पिन होगी राइट हैंड बैट्समैन के लिए। इसको हम चाइना मैन बोलते हैं, ठीक है। तो चाइना मैन बॉलिंग क्या है, Chinaman in layman language is considered as leg spin delivered by a left arm bowler. वहीं ऑर्थोडॉक्स लेग स्पिन जो होती है, अगर आप राइट हैंड बैट्समैन हो, ठीक है, राइट हैंड बैट्समैन हो और आपको राइट हैंड से कोई लेग स्पिन कराए तो वो पड़ के ऐसे बाहर की तरफ हो जाएगी, यानी बैट्समैन से हो जाएगी। लेकिन अगर लेफ्ट आर्म वाला कोई लेग स्पिन कराएगा तो वो एक तरीके से ऑफ स्पिन की तरह आपके पास आएगी, तो इसे हम क्या बोलते हैं, चाइना मैन बॉलिंग हम इसे बोलते हैं। ओके, हम्म, ओके, अब आप समझ गए होंगे, समझ आ गया ये क्या है क्वेश्चन। हम्म, चलिए next question, which country hosted most number of Commonwealth game? सबसे ज्यादा कॉमनवेल्थ गेम कौन सी कंट्री ने होस्ट करे हैं? हम्म, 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 बिल्कुल रजत कुमार भट्ट। तो आपको बताओ मेरे सेशन में आपको कुछ यूनिक लगता है या ऐसे ही नॉर्मल क्वेश्चन लगते हैं? इंटरेस्टिंग लगता है ना क्वेश्चन जब करते हो? अब इसका नाम चाइना मैन क्यों पड़ा ये मेरे को पता नहीं है, बताऊंगा जरूर। ओके, हम्म, हम्म, कौशिक, कौशिक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी नहीं, सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया में हुए हैं पांच बार, लास्ट वाला भी आपका ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ था। ओके, और सबसे पहले नाइनटीन थर्टी में कनाडा में हुआ था, कनाडा हैमिल्टन में, सबसे पहले हैमिल्टन में। और आपका नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ पे होगा? <clears throat> ओके, ओके। <laughs> चाइना तो क्रिकेट भी नहीं खेलता, आ गए तो फिर वो वही कुंग फू करके क्रिकेट खेलेंगे, कुंग फू क्रिकेट हो जाएगा। आप बताओ नेक्स्ट आपका कब होगा कॉमनवेल्थ गेम्स और कहाँ पे होगा? कठे होगा? हम्म, नहीं, गोल्ड कोस्ट में हुआ था 2018 में, ध्यान रखेगा 2018 गोल्ड कोस्ट में हुआ था। नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ पे होगा? बर्मिंघम में होगा। ओके, बर्मिंघम में होगा, ठीक है, वेरी गुड। हाँ, बर्मिंघम इंग्लैंड में तो होगा, इंग्लैंड में कौन सी जगह? Birmingham. Next question, first winter Olympics कहाँ पे हुए थे? रशिया में, फिनलैंड में, कनाडा में या फ्रांस में? ओके, फर्स्ट विंटर ओलंपिक्स, हम्म, ठीक है, जल्दी से बताओ, फर्स्ट विंटर ओलंपिक्स आपके कहाँ पे हुए थे? First winter Olympics were held in 1924 में हुए थे, ठीक है, 1924 में हुए थे फर्स्ट विंटर ओलंपिक्स 1924, और ये हुए थे फ्रांस में, ठीक है, फ्रांस में एक जगह पड़ती है चैमोनिक्स, ठीक है, ध्यान रखो AFCAT में इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं, चैमोनिक्स, और ये कब हुए थे? 1924। देखो अब मैं आपको एक चीज लिखा रहा हूँ, ठीक है, अब मैं आपको एक चीज लिखा रहा हूँ, उस चीज को ध्यान रखो। सबसे पहले ओलंपिक्स लिखो, पेन पेपर उठाओ, ओलंपिक्स 1896 एथेंस, एथेंस, और जब भी ओलंपिक होता है सबसे पहले ग्रीस ही आता है क्योंकि पहला ओलंपिक वहां पे हुआ था। फिर आपका nineteen, oh sorry, winter, winter Olympics, ठीक है, 1924 चैमोनिक्स, चैमोनिक्स यानी फ्रांस में। फिर इसके बाद आपका क्या हुआ? कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ, तो जो कॉमनवेल्थ गेम है आपका वो आपका कहाँ पे हुआ था? 1930 में हैमिल्टन में, हैमिल्टन में हुआ था, ठीक है। फिर इसके बाद आपका आता है फर्स्ट एशियन गेम्स, ठीक है, first Asian games, Asian games भी तो होता है, ठीक है, एशियन गेम्स। अब एशियन गेम्स अब अगला होनजाऊ 2020 में, देखो अगला विंटर ओलंपिक्स आपका चाइना में है 2020 में, ठीक है, चाइना में।
चाइना में कौन सी जगह है ये जरा कमेंट करके मेरे को बता देना, वीडियो में मैं देखता हूँ और एक के कमेंट कौन कौन आंसर देता है। मैं यहाँ पे बताता नहीं हूँ क्योंकि आप सभी मेरे लिए इक्वल हो, तो मैं बच्चों का कमेंट देखता हूँ और मेरे को बहुत अच्छा लगता है आप लोग आंसर देते हैं। जैसे चिया, इसका कल गोपाल सर ने नाम मेरे को रियल नेम बताया, स्नेहा, ठीक है, कल इसके बारे में बात कर रहे थे। कनिका भी आंसर देती है, एनसीसी की ड्रिल में गई हुई थी। और रजत कुमार भट्ट ये रेगुलर आंसर देते हैं। निकिता, आपका आंसर मैंने नहीं देखा आज तक। तो सभी लोग ना कमेंट करके आंसर ज़रूर देख रो। आप ये बताना जो विंटर ओलंपिक्स अभी होंगे चाइना में वो कौन से प्लेस पे होंगे, ठीक है, ओके। एशियन गेम्स सबसे पहले 1951 में इंडिया में हुए थे, ठीक है। फिर इसी तरीके से एक होता है साउथ एशियन गेम्स, ठीक है, साउथ एशियन गेम्स, ठीक है। तो जो साउथ एशियन गेम्स हैं ये 1984 में आपका काठमांडू में हुए थे, काठमांडू में इनको ऑर्गेनाइज किया गया था। अब आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि इनमें कौन-कौन सी कंट्री, जैसे एशियन गेम्स में आपकी 54 कंट्रीज होती हैं, नहीं 54 कंट्रीज नहीं होती, 48 कंट्रीज तो टोटल है, लेकिन इसमें 54 कंट्रीज लिया जाता है। और आपका साउथ एशियन गेम्स में आपकी 7 कंट्रीज होती है, ओके। हम्म, वो सैफ जो है ना वो फुटबॉल से रिलेटेड है, मालदीव्स में हो रहे हैं अभी वो, ठीक। चलो, और जिनको अगर AFCAT का बैच ज्वाइन करना है तो वो AFCAT के बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। Capital U one nine one discount code को यूज़ करके आपको 77% ऑफ मिलता है। और हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात आपको मैं बता दूं, 12 बजे आज आपकी मैथ की क्लास नहीं हो पाएगी, वो आपकी रात को 9 बजे होंगी, क्योंकि गोपाल सर अपनी वाइफ को लेके मेडिकल मतलब हॉस्पिटल गए हैं फॉर रेगुलर चेकअप। तो आपकी जो क्लास आज मैथ की 12 बजे जो शुरू हुई थी वो आपकी अब कब होगी, वो आपकी रात को 9 बजे होगी। ओके ओके, चलो, हाँ बिल्कुल सर, क्या नाम, अभिषेक, बहुत अच्छा करा आपने इस चीज़ से। नशा केवल एक चीज़ का पा-, पालो, और वो नशा ऐसा है अगर वो आपको चढ़ गया ना तो आपको जीवन में और कोई नशा पसंद ही नहीं आएगा। वो नशा है मेडिटेशन का, ध्यान का। सबसे मतलब मैं गलत वर्ड बोल रहा हूँ, नशा। मेडिटेशन करते वक्त एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सांस को 3 बार बाहर लेके छोड़ा करो, सुबह उठकर करा करो, और जितना भी साउंड सुन रहे हो उसे फील करा करो, ज़मीन पे अपने बॉडी वेट को फील करा करो। इससे आपका दिमाग रिलैक्स होता है और उसकी जो पावर होती है ना वो इंक्रीज होती है। आप दूसरा पर्सन, अगर आप मेडिटेट करोगे ना तो दूसरा पर्सन क्या कहने वाला, क्या सोचने वाला, आप उसको सबसे पहले पकड़ लोगे। ओके, हम्म, I M A group C के लिए क्या करूं? Okay, I M A group C में नॉर्मल जी के आती है, वो इसी टाइप की आती है, आप उसे करो mister Prabhat. Okay, I M A group C में कोई रॉकेट साइंस वाली थोड़ी, अगर हम I M A G के करा के आपको कराता तो उसी टाइप का पेपर आता है। ओके चलो, birdie term is related to which of the following sport? भाई इसमें जी के, रीजनिंग, इंग्लिश, अब वो तो आएंगे इसी टाइप की ना। तो बर्डी टर्म किससे रिलेटेड है? आपका गोल्फ से रिलेटेड है। अब गोल्फ में कई सारी टर्म हैं जो आपसे एग्जामिनेशन में पूछी गई हैं। इसमें तीन टर्म होते हैं, कभी ईगल टर्म आए, बर्डी टर्म आए, पार टर्म आए, बोगी टर्म आए। तो ये आपका किससे रिलेटेड होती है? आपका किससे रिलेटेड होती है? आपका गोल्फ से, ठीक। और ध्यान रखिएगा इसमें ऐसे स्कोर होते हैं। एल्बस्ट्रॉस, ये भी आपका किससे रिलेटेड है? एल्बस्ट्रॉस वर्ड, ये ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है। एल्बस्ट्रॉस, डबल ईगल, फिर par, bogey, double bogey, triple bogey, और एक और इसमें होता है टी। ओके, टी, ये भी आपका किससे रिलेटेड है? गोल्फ से रिलेटेड है। ओके, मैथ्स और रीजनिंग, अभी तो मैथ्स की क्लास नहीं हुई, लेकिन रीजनिंग की क्लास दस बजे होती है, उसे ज़रूर करा करो। तो ये सारी टर्म आपकी किससे रिलेटेड है? आपका गोल्फ से रिलेटेड है। चलो, which of the following is not correctly matched? Hmm hmm जल्दी से बताओ, which of the following is not correctly match? इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? Okay, which of the following is not correctly matched? Hmm maths बारह बजे होती है, लेकिन आज नहीं होगी, आज रात को नौ बजे होगी। चलो, don't know, तो ध्यान रखो, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन लंदन में है, फीवा जूरिच में है, international shooting sport federation Munich, badminton world federation, तो ये आपका सही है, ये आपका गलत है। तो आपका आंसर क्या होगा? I S S F होगा। ओके, लुसाने में आपका किसका हेडक्वार्टर है? लुसाने में आपका federation of international hockey, federation of international swimming, international Olympic commission, इसका हेडक्वार्टर है। ओके, लेकिन एक बात है, आ, सेशन सबको अच्छा लगता है लेकिन ना कोई इसको लाइक नहीं करता। चलो, थॉमस कप और उबर कप ये किससे रिलेटेड है? Thomas cup and Uber cup ये किससे रिलेटेड है, जरा बताओ उस क्वेश्चन का आंसर। थोड़ा लाइक वाइक कर दे करोगे तो हमें अच्छा लगेगा।
<laughs> नहीं, आईटीएफ तो है वो, मैंने शॉर्ट फॉर्म में वो इंटरनेशनल टाइकोंडो फेडरेशन भी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे टेनिस फेडरेशन से था। ओके, <coughs> तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? थॉमस कप और उबर कप। जय हिंद साक्षी शर्मा। ओके, बैडमिंटन बिल्कुल सही। चलो next question, first Commonwealth Games. अब देखो यहाँ पर आ, अच्छा मैं वहाँ पर ना विंटर ओलंपिक्स लिखवाना भूल गया, ये यहाँ पे ओलंपिक्स लिखवा रहा था ना मैं, यहाँ पर एक विंटर ओलंपिक्स लिखवाना भूल गया। तो पहला जो, सॉरी पैरा ओलंपिक्स, ध्यान रखिएगा, पैरा ओलंपिक्स, पैरा ओलंपिक्स आपका 1960 स्पेन में हुआ था, ठीक है, स्पेन में। यहाँ पर एक चीज़ ऐड कर लेना, ओलंपिक्स सारे आपको इंटरनेशनल इवेंट लिखवा दी मैंने। तो यहाँ पे क्वेश्चन में देखो, ये आपका Commonwealth, winter Olympics, Olympics, para Olympics, ठीक है, ये आपका कनाडा, ठीक है, ये आपका फ्रांस, ये आपका ग्रीस, ये आपका स्पेन, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। नहीं स्पेन नहीं, रोम, इटली, सॉरी सॉरी मैं गलत वहां लिख दिया, इटली, इटली होगा, रोम में हुआ थे आपके पहले पैरा ओलंपिक्स, रोम में हुए थे। स्पेन में तो आपका पहला हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था। हुक पास आपका कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है? चलो थोड़ा जल्दी करते हैं अब, ठीक है। Hook pass, hmm okay, hook pass किससे रिलेटेड है? Basketball, baseball, volleyball, rugby. Hmm hook pass आपका किससे रिलेटेड है? तो बास्केटबॉल से रिलेटेड है, बिल्कुल सही, हुक पास आपका बास्केटबॉल से रिलेटेड है। Next question, Ryder Cup is related to which of the sports? Ryder Cup आपका कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? राइडर कप बताओ, राइडर कप आपका कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? Ryder Cup, Ryder Cup, I am a rider, okay. Hmm हाँ बिल्कुल कनिका बेटा, बिल्कुल अच्छे से बताया। अभी मैं आ रहा हूँ, क्या कहता है, हाँ हरिद्वार, आ, कौन सी तारीख को? सैटरडे को, और मंडे तक रहूँगा। तो ये आपका सॉरी गोल्फ से रिलेटेड है, ये आपका गोल्फ से, ठीक है। आपका और डिस्ट्रिक्ट और मेरा डिस्ट्रिक्ट होम डिस्ट्रिक्ट है same, okay. Polo I think, yes polo नहीं है, गोल्फ है। पोलो का दूसरा, चलो पहले बताओ नेशनल फुटबॉल म्यूजियम कहाँ पर है? नेशनल फुटबॉल म्यूजियम आपका कहाँ पर सिचुएटेड है? हम्म, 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 हम्म।
इधर आपने सुना होगा झबरेड़ा एक जगह पड़ती है हरिद्वार में, रुड़की से आगे उधर। ओके, तो ये आपका फ्रांस में है। ओके, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, मैं मनसा देवी जाऊंगा, ठीक है। एक हमारे बहुत देवी है मनसा देवी, शाकुंभरी देवी, इनके हम बहुत जाते हैं। ओके, हम्म, हर की पौड़ी, बिल्कुल। मैं वैसे उत्तराखंड से ही हूँ, मैं रहूँ प्लेन से, लेकिन मेरा ना, पूरा नाम है जीवेश कुमार सिंह खूनियाल। ओके, चलो <clears throat> अब ये बताओ वर्ल्ड कप हॉकी का पहला विनर कौन सा था? तो ये 1972 स्पेन में हुआ था, और जो पाकिस्तान था ना इसका पहला विनर था, ठीक है, पाकिस्तान इसका पहला विनर था। ओके, हम्म, चलो okay, option number D. Ezra cup आपका किससे रिलेटेड है? Ezra cup, Ezra cup is related to which of the following state? Okay, hmm, okay, very good, Devbhoomi से हो। मेरा मार्शल रेस तो पता नहीं, मेरा जो रेस जो है वो क्या है, लड़ाई वड़ाई तो खैर मेरे से होती नहीं है, क्योंकि कोई लड़ता ही नहीं है देख के, क्योंकि एक तो मेरा नेचर ऐसा है और दूसरा भगवान हनुमान जी का आशीर्वाद बहुत है कि शारीरिक जो रूपरेखा है उसे देख के भारी भरकम लगता है। वैसे आप लोगों को बता दूं कि I am was a state level boxer. अगर आप मेरी फेसबुक पे जाके पुरानी फोटोज़ देखोगे ना तो कहोगे सर ये आप हो, सीरियसली। पहले एब्स होते थे, आजकल ऐब है। एजरा कप आपका पोलो से रिलेटेड है, ठीक है, किससे रिलेटेड है? पोलो से। Karnataka, okay very nice, Karnataka सबसे ज़्यादा कॉफ़ी प्रोड्यूस करता है। हम्म, सौरभ <laughs> एजरा बिल्कुल, ओके, पिथौरागढ़, चलो वेरी गुड, बहुत नाइस। चलो, in which of the first winter Olympics, तो फर्स्ट विंटर ओलंपिक्स फ्रांस में होते, क्वेश्चन रिपीट होगा। Nearest fielding position, okay nearest fielding position बताओ कौन सी है? हम्म, जल्दी से बताओ नियरेस्ट फील्डिंग पोजीशन। ओके, अच्छा कल का सेशन जो आपने बताया ना, military exercise, folk dance, awards, तीनों पर होगा वो। और कल क्वेश्चन हम थोड़े ज़्यादा करेंगे, लेकिन कल एक रिक्वेस्ट है आपसे। रिक्वेस्ट ये है कि कल ना मैं को, मैं मेहनत करके बनाऊंगा, तो आप लोग ना कल मेरा शतक लगवाना बस, और कुछ नहीं। यानी यहाँ पे 80 चल रहा है ना, 100 होना चाहिए, शतक लगना चाहिए और कुछ नहीं। सिली पॉइंट बिल्कुल, ये एकदम बिल्कुल पास होता है। जैसे अगर ये आपका इधर आपका ये पिच है तो सिली पॉइंट ये होता है। काफ़ी हेलमेट पहन के इसको करना होता है। जब 1996 या 7 में हरियाणा के एक, दिल्ली के एक प्लेयर होते थे रमणन लामा, उनकी डेथ हो गई थी, तब से हेलमेट लगाना शुरू करा था, यहाँ पे हेलमेट पहनना पड़ता है। तो सिली पॉइंट इसका आंसर है। ओके, हाँ, हम्म, बहुत ही, हाँ, बहुत ही वो होता है ये। अच्छा चलो, ये एकदम लेटेस्ट है। आ, इंडिया की पोजीशन क्या आ रही है ओलंपिक मेडल टैली में? हम्म, अच्छा भाई, नहीं बड़ी वो होती थी उसमें, रिफ्लेक्सेस बहुत तेज चाहिए सिली पॉइंट में, रिफ्लेक्सेस। और सिली पॉइंट हमेशा स्पिनर के अगेंस्ट ही लगाया जाता है, ध्यान रखिए। सिली पॉइंट हमेशा स्पिनर के अगेंस्ट ही लगाया जाता है, फास्ट बॉलर पर कभी भी सिली पॉइंट, और वो भी आपका टेस्ट मैच में लगाया जाता है, वनडे में इसको यूज़ नहीं किया जाता सिली पॉइंट को। सो यस, 48 प्लेस है, बहुत अच्छा। तो आई होप आज का सेशन आपको फ्रूटफुल लगा होगा, आप लोगों को थोड़ा सा मज़ा आया होगा। और ध्यान रखिएगा, ये AFCAT का बैच आपका 13 दिसंबर से शुरू हो रहा है। Capital U one nine one magic code है, इसको यूज़ करो। Rupees two zero six nine rupees में इस बैच को ज्वाइन करो। ऑनलाइन एक बहुत अच्छा मैकेनिज्म है, पढ़ने का टाइम सेविंग, फोकस ज़्यादा, नोट्स भी बनते हैं, डिस्ट्रैक्शन कम होती है। और बी एन एयर वॉरियर, 22 दिसंबर को आपका CDS का भी एप्लीकेशन शुरू हो जाएंगी। और ध्यान रखिएगा वो बैच हमारा 15 दिसंबर को, इसका कोर्स बहुत लंबा है तो ये सही टाइम है, मैं मेरी बात को सीरियस है, ये सही टाइम है, आप इस बैच को अभी शुरू करें। और ये भी आप capital U one nine one discount code को यूज़ करके, ठीक है, आप भी ये भी बैच आपका 2069 में आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, इसमें मैं MCQs वगैरह भी आपको कराता हूँ, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो ज्वाइन AFCAT और CDS बैच। मैं मिलूँगा आपसे शाम को 7 बजे, जिसमें आज हम मॉडर्न हिस्ट्री पे बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत, गॉड ब्लेस यू। हाँ चलिए, वेरी गुड कनिका, बिल्कुल सही। मिलते हैं आपसे शाम को 7 बजे। Bye bye, God bless you all.